जय माता दी, जय माँ कामाख्या। कामाख्ये वरदे देवी नीलपर्वत वासिनी तम देवी जगत माता योनि मुद्रे नमस्तुते। हम हनुमते रुद्रात्मका हुम फट ओम ह्रीं हनुमते रामदूताय नमः। ओम ऐं श्रीं राम ह्रीं रूम रेम रोम रम रह श्री दक्षिण मुखा पंचमुख हनुमते कराल वदनाय नारसिंहाय नारसिंहाय। ओम नमो भगवते व्रज काय व्रज तुंड कपिल पिंगल उर्द केश महाबल रक्तमुख तड़ित जीव महारोध दष्टोत्कट महाकरालिनी महादणबंद महारीन लंकेश सर्वदा महासेतुबन महाशैल प्रवाह गंगनचर हे हे ही भगवान महाबल पराक्रम भैरव आज्ञापति हे महारौद्र दीर्घ पुष्टे वेष्टवर्णम भंजय भंजय होम भट स्वा भूत प्रेत पिचास कुल पिचास डाकिनी शाकिनी यक्षिणी ब्रह्म राक्षस कुल राक्षस ग्रह राक्षस महामारी राक्षस भैरव बेताल परतंत परमंत पर्यंत सर्व ग्रह उच्चाटनाय सकल शत्रु सहारणाय क्षणेन हन हन भंजय भंजय शिक्षा शिक्षा खादे खादे मारे मारे बिंदी बिंदी छिंदी छिंदी उच्चाटे उच्चाटे द्रावे द्रावे शो शो से नाश नाशे महामहेश्वर रुद्र अवतार ओम हुम भट ओम ह्रीं भट स्वाहा। जय माता दी। देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल। प्रश्न यह है कि क्या स्त्रियों का मंगल जन्म पत्रिका में मंगल ग्रह खराब हो तो क्या वह हनुमान जी की पूजा कर सकती है? मंगल का मतलब ही हनुमान जी है, मंगल ग्रह है, पृथ्वी पुत्र है। तो जिनका मंगल खराब होता है उन स्त्रियों को उज्जैन मध्य प्रदेश में, इंडिया भारत में, उज्जैन में मंगलनाथ महाराज का मंदिर है, अंगारेश्वर का मंदिर है, वहां जाकर के पूजन अर्चन कराना चाहिए मंगलवार के दिन। परंतु बहुत से ज्योतिषी लोग जिनका मंगल खराब होता है उनके लिए बोल दिया जाता है कि हनुमान जी की उपासना करो, हनुमान जी की सेवा करो। अब शास्त्र ये कहता है कि एक स्त्री हनुमान जी को चोला और उसमें विशेष तौर से जो वस्त्र होते हैं वह वस्त्र नहीं दे सकती, तो न दे, परंतु स्त्रियां हनुमान जी की पूजा कर सकती है। हिंद स्त्रियां हनुमान जी को अपना भाई के रूप में मान करके भी पूजन अर्चन कर सकती है। स्त्रियां हनुमान जी के नाम का जप स्मरण भी कर सकती है। स्त्रियों को हनुमान चालीसा बोलने पर कोई प्रतिबंध नहीं लगाया गया है। स्त्रियों को बजरंग बाण बोलने पर भी कोई प्रतिबंध नहीं लगाया गया है। और हनुमान जी के अन्य मंत्र ओम मनोजव मारुत तुल्य वेगम जितेंद्रियम बुद्धिमताम वरिष्ठम वातात्मजम वानरयुत मुख्यम श्री रामदूतम शरणम प्रपद्ये।
कोई भी हनुमान जी का मंत्र जप कर सकती है, उन्हें किसी प्रकार का कोई भी प्रतिबंध नहीं है। हाँ हनुमान जी की मूर्ति को नहीं छूना चाहिए, गर्भगृह में नहीं जाना चाहिए, ये ज़रूर प्रतिबंध है, परंतु दूर से हनुमान जी के दर्शन करने का भी अधिकार है और हनुमान जी की परिक्रमा भी कर सकती है। हनुमान जी के सामने दीपक भी लगा सकती है और हनुमान जी से अपना प्रार्थना कर सकती है। तो जिन स्त्रियों का मंगल खराब है, उन्हें हनुमान जी की पूजा करने पर कोई भी प्रतिबंध नहीं है। कई शास्त्र में नहीं लिखा है कि हनुमान जी की पूजा नहीं करनी चाहिए। हमने अपने जीवन में बहुत सी माता बहनों से मिले हैं, जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी हनुमान जी के नाम का स्मरण करते करते निकाल दी और उनकी ज़िंदगी बड़ी अच्छे से गुजरी। किसी प्रकार की कोई तकलीफ़ नहीं गई। यानी कि बच्चे भी उत्पन्न हुए हैं, लड़कियाँ भी उत्पन्न हुई है, लड़के भी उत्पन्न हुए हैं और सबके अच्छे से परिवार आज भी चल रहे हैं। तो यह आप लोग दिल दिमाग से निकाल दीजिए। कि स्त्रियाँ हनुमान जी की पूजा नहीं कर सकती। स्त्रियाँ हनुमान जी की पूजा कर सकती है, उन्हें किसी भी प्रकार का कोई भी रोक टोक नहीं है पूजा, पूजन अर्चन करने पर। फिर कुछ ज्योतिषाचार्य लोग कहते हैं कि हनुमान जी की पूजा मतलब मंगल की पूजा, मंगल खराब हो तो स्त्रियों को मंगल चंडिका का व्रत करना चाहिए। मंगल चंडिका के स्रोत का पाठ करना चाहिए। और उनका कहना है कि साहब ये मंगल चंडिका का स्रोत जो है केवल स्त्रियों के लिए ही बनाया गया है कि जिनका मंगल खराब है उनको मंगल चंडिका स्रोत का पाठ करना चाहिए और मंगल चंडिका की पूजा करना चाहिए। जबकि मेरा यह विचार है कि स्त्रियों को चाहे वो मंगल चंडिका की पूजन अर्चन करे तो भी लाभ होगा, हनुमान जी की पूजन अर्चन करे तो भी लाभ होगा, क्योंकि मंगल यदि है तो यदि वो भी मंगल में भी अनिष्ट वाला मंगल हो तो ये सब कार्य करना चाहिए, अन्यथा नहीं करना चाहिए। एक मंगली स्त्री को अपना विवाह मंगलिक लड़के से ही करना चाहिए ताकि जीवन अच्छे से गुजर सके। तो जो स्त्रियाँ मांगलिक है उन स्त्रियों को हनुमान जी के नाम लेने पर, हनुमान जी का पूजन करने पर, हनुमान जी के नाम से दीपक लगाने पर, हनुमान जी के नाम से भंडारा करने पर, हनुमान जी मंदिर में जाकर के दर्शन करने पर और हनुमान जी के सामने बैठ करके हनुमान चालीसा, बजरंग बाण, हनुमान बाहुक पढ़ने पर किसी प्रकार का कोई भी प्रतिबंध नहीं है, कर सकती है और फायदा भी अवश्य प्राप्त होगा, क्योंकि भगवान का नाम चाहे उल्टा लो, चाहे सीधा लो, चाहे टेढ़ा लो, चाहे उल्टा लो, कैसे भी भगवान का नाम लीजिए, निश्चित तौर से वह नाम स्मरण अवश्य काम आता है। चाहे इसीलिए कहते हैं कि भगवान को चलते फिरते उठते बैठते हर समय ईश्वर का नाम लिया जा सकता है, क्योंकि वह प्रकृति के हर कण कण में वाकिफ है, दसों दिशाओं में व्याप्त है। आपकी जो सांस ले रहे उसमें भी ईश्वर तत्व व्याप्त है, आपके शरीर के अंदर जो गर्मी है उसमें भी ईश्वर व्याप्त है, और आप जो जिंदगी जी रहे हो, ऑक्सीजन जो ले रहे हो, इसमें भी भगवान व्याप्त है। इसलिए ईश्वर का नाम बिना गिने अनवरत लेते रहिए। और स्त्रियां चाहे मांगलिक हो या अमांगलिक हो, हनुमान जी का नाम ले सकती है। नाम जप करने पर कोई प्रतिबंध नहीं है। हाँ, बस मैंने कहा है हनुमान जी के मंदिर में गर्भगृह में नहीं जाना चाहिए, हनुमान जी को छूना नहीं चाहिए और हनुमान जी को लंगोट भेंट नहीं करना चाहिए। बाकी सब काम आप कर सकती हैं। हम हनुमते रुद्रात्मका हुम फट। ओम ह्रीं हनुमते रामदूताय नमः। ओम मनोजो मारुत तुल्य वेगम जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरुत्मुखं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। ओम नमो हरिमर्कट मर्कटाय। ओम नमो हरिमर्कट मर्कटाय। ओम नमो आवेशाय आवेशाय। ओम होम हस प्रेम खप्रेम हस्त्रोम हस कप्रेम हसोम ओम। ये सब मंत्र आप हनुमान जी के लिए, इनमें से कोई भी मंत्र आप जप कर सकते हैं, किसी प्रकार का कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं। बस मंत्र शब्द जहां आ जाता है वहां पर मंत्र आपको गुरु मुख से प्राप्त करना चाहिए, ताकि उस मंत्र का पूरा पूरा फायदा आपको मिल सके और उस मंत्र को जप करने का गुरु जी से ही प्राप्त करें कि मंत्र को किस प्रकार से जप करना चाहिए, उसका क्या विधान होता है। आप यदि उस विधान के अनुसार चलोगे जो गुरु महाराज बताएंगे तो निश्चित तौर से सफलता अवश्य आपको मिलेगी। जय माता दी, जय माँ कामाख्या, जय जय सिया राम। ओम ह्रीं हनुमते रामदूताय नमः। ओम ह्रीं आपदाम भर्तारं दातारं सर्वसंपदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम्। ओम ह्रीं आपदाम भर्तारं दातारं सर्वसंपदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम्। जो व्यक्ति मांगलिक है, चाहे स्त्री हो या पुरुष हो, इस मंत्र का भी जप कर सकता है। ये राम रक्षा स्त्रोत का एक भाग है, तो इसको मंत्र मत कहिए, ये स्त्रोत का एक पार्ट हो गया है, इसलिए इसको ओम ह्रीम आपदाम भर्तारम दातारम जर संपदाम लोकाभिरामम श्रीरामम भूयो भूयो नमाम्यहम, यह दो लाइन पढ़ने के लिए आपको किसी गुरु से, गुरु मुख से यह लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि मैं बोल रहा हूं कि यह राम रक्षा स्त्रोत का एक दो लाइन का एक भाग है।
तो स्त्रोत जो होता है, उस स्त्रोत को किसी गुरुमुख से लेने की आवश्यकता नहीं होती। केवल मंत्र लेने की आवश्यकता होती, जैसे कि मनोजव मारुत तुल्य वेगम जितेंद्रियम बुद्धिमताम वरिष्ठम वातात्मजम वानरुत्मुख्यम श्री रामदूतम शरणम प्रपद्ये, या ओम नमो हरि मरकट मरकटाय, ओम नमो आवेशाय आवेशाय। इस प्रकार के जो मंत्र हैं, इनको गुरुमुख से लेने की आवश्यकता होती है। परंतु स्त्रोत का कोई भी भाग मंत्र नहीं होता है, इसलिए ओम ह्रीम आपदाम भर्तारम दातारम सरसंपदाम लोकाभिरामम श्रीरामम भूयो भूयो नमाम्यहम। इस दो लाइन को ज़्यादा से ज़्यादा जप करें। यदि आप किसी विशेष समस्या में उलझ गए हो, किसी विशेष आपदा में उलझ गए हो, कोई विशेष प्रकार की भयंकर कोई ना कोई कष्ट आपके ऊपर आ गया हो, तो इसको अनवरत अनवरत हनुमान जी के सामने बैठ करके जप करो और हो सके तो गूगल की धुनी दे दो, नहीं तो चमेली के तेल का चार बत्ती का दीपक लगा करके इसको जप करो। ओम ह्रीम आपदाम भर्तारम दातारम जड़ संपदाम लोकाभिरामम श्रीरामम भूयो भूयो नमाम्यहम। ओम ह्रीम आपदाम भर्तारम दातारम जड़ संपदाम लोकाभिरामम श्रीरामम भूयो भूयो नमाम्यहम। बिल्कुल स्पष्ट बोलिए, आनंद के साथ बोलिए, दिल से बोलिए, आत्मा से बोलिए और भूल जाइए दो तीन घंटे अपने कि इस पृथ्वी लोक पर आप हैं, बस उस अपने इष्ट में समाहित हो जाइए। ओम ह्रीमापदाम भर्तारम दातारम सरसंपदाम लोकाभिरामम श्रीरामम भूयो भूयो नमाम्यहम। ओम ह्रीमापदाम भर्तारम दातारम सरसंपदाम लोकाभिरामम श्रीरामम भूयो भूयो नमाम्यहम। इस मंत्र का जप करें और अपनी आपदा को दूर करें। निश्चित तौर से श्री रामचंद्र जी और हनुमान जी आपकी कष्ट को अवश्य दूर करेंगे। बोल सियापति रामचंद्र भगवान की जय।